नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Pranjali आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों आज हम बात करें creatinine एंड blood urea के हाई लेवल के बारे में। दोस्तों ये क्यों होता है, बहुत सारे पेशेंट इस पर मुझसे क्वेरीज कर रहे थे कि मैं इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल में वीडियो बनाऊं। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे कि हाई creatinine क्यों मिलता है हमारी बॉडी में, या blood urea level high क्यों मिलता है, इनके पीछे के क्या कॉजेज हो सकते हैं, कैसे लक्षण आपको देखने को मिले अगर आपकी बॉडी में creatinine level बढ़ रहा है तो, और ऐसी कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन है जिसका प्रयोग करके हम अपने creatinine level को मैनेज करने में बहुत ज़्यादा हेल्प कर सकते हैं। तो ये वीडियो दोस्तों आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, आप इसको अंत तक ज़रूर देखें और मेरे साथ बने रहें दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम जानते हैं creatinine के बारे में। दोस्तों जो creatinine है ये क्रिएटिन फॉस्फेटेज का एक ब्रेकडाउन यानी कि एंड प्रोडक्ट का पार्ट है जो हमारे मसल एंड प्रोटीन मेटाबॉलिज्म में बनता है। अब इसके बढ़ने के बहुत सारे सर्टेन कॉजेज़ हो सकते हैं। अगर जो किसी ऑर्गन डैमेज के बारे में अगर हम बात करें तो जो इसको निकालने का काम करता है, जो इसको, क्योंकि ये काइंड ऑफ वेस्ट प्रोडक्ट है हमारी बॉडी का, तो इसको निकालने का काम हमारी किडनी करती है। अब अगर हमारी किडनी सही से काम नहीं कर रही है तो इसका मतलब जो भी वेस्ट प्रोडक्ट्स हैं वो सही से बाहर नहीं निकल पा रहे, जिसमें से एक creatinine and second blood urea भी है। तो अगर आपकी किडनी में किसी तरह का डैमेज है, अगर आपकी किडनी फेलियर के साइड में जा रही है, किडनी में अगर स्टोन हुआ है तो भी पॉसिबिलिटी है कि हाई creatinine level एंड जो ब्लड यूरिया है वो बढ़ा मिल सकता है। ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस यानी कि जो आपके किडनी के अंदर के नेफ्रॉन्स हैं उनमें स्वेलिंग मिल रही है, उनमें इन्फ्लेमेशन आ रहा है, तो भी इस तरह की पॉसिबिलिटी देखने को मिलती है। इसके अलावा अगर कोई बीमारी नहीं है तो भी अगर हाई creatinine level देखने को मिल रहा है तो उसके पीछे का कारण होता है कि आप बहुत लंबे समय से डिहाइड्रेटेड हैं, पानी की मात्रा आपने बहुत कम ली है, साथ ही आप स्टारवेशन पे रहे हैं, मतलब आप आ, आपने कुछ खाया नहीं है बहुत लंबे समय तक, आपकी बॉडी बहुत ज़्यादा डिहाइड्रेट है, इस कारण से भी आपकी बॉडी में हाई creatinine level देखने को मिल सकता है। इसके अलावा दोस्तों क्या कारण हो सकते हैं, अगर आपके हार्ट फेलियर का केस हो जिसमें किडनी का इन्वॉल्वमेंट नहीं हुआ हो, उसमें भी आपको हाई कोलेस्ट्रॉल जो creatinine level देखने को मिल सकता है। आप किसी सीवियर इन्फेक्शन की केस में हो, इसमें भी आपका high creatinine level and blood urea level देखने को मिल सकता है। इसके अलावा आप किसी ट्रॉमा से गुजरे हों, आप में ऐसी कोई ड्रग जो कॉर्टिकोस्टेरॉइड ड्रग्स हैं उनका प्रयोग किया गया हो, तो भी इन केसेस में आपके high level of creatinine and blood urea देखने को मिल सकता है। इसके अलावा दोस्तों कुछ ऐसे diseases हैं, ऐसी बीमारियां हैं जिनमें हाई creatinine level एंड जो है ब्लड यूरिया रेज देखने को मिल सकता है, जिनमें है डायबिटीज़। अगर आपकी डायबिटीज़ अनकंट्रोल्ड डायबिटीज़ बहुत लंबे समय से ले रही रह रही है तो भी आपकी बॉडी में जो creatinine and blood urea raise कर सकता है। इसके अलावा हाई ब्लड प्रेशर एंड जो हार्ट फेलियर केस है, ये तीनों केसेस में आपको यूरिया एंड creatinine level बढ़ा हुआ मिल सकता है, क्योंकि ये अगर ये अनकंट्रोल्ड स्टेज में रहे हैं, स्पेशली जो डायबिटीज़ एंड जो ब्लड प्रेशर है, अगर ये अनकंट्रोल्ड हैं तो ये डायरेक्टली इम्पैक्ट करते हैं हमारे किडनी को और इसके वजह से हमारे किडनी धीरे धीरे करके फेलियर की कंडीशन में जाने लगती है, जिसके फलस्वरूप आपके बॉडी के जो ये सारे वेस्ट प्रोडक्ट्स हैं निकल नहीं पाते और एंड द एंड रिजल्ट हमारे ब्लड में इनका लेवल काफ़ी ज़्यादा रेज देखने को मिलता है। अब हम बात करेंगे कि इसका जो Normal range है वो क्या है, आप किसको कंसीडर करें कि नॉर्मल है और किसमें आपको बहुत ज़्यादा अलार्मिंग कंडीशन रखनी है। सबसे पहले हम बन यानी कि जो blood urea and nitrogen का लेवल है उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो 14 से लेकर 23 M G per D L male and female में जो है ब्लड में यूरिया और नाइट्रोजन का लेवल होना चाहिए। अब हम बात कर लेते हैं creatinine level के बारे में। तो creatinine जो अगर मेल में हम बात करें तो 0.9 से लेकर 1.3 एम जी पर डी एल तक मेल में जो है creatinine level नॉर्मल माना जाता है और फीमेल में 0.7 से लेकर 1.1 एम जी पर डी एल तक फीमेल में जो creatinine level है वो नॉर्मल माना जाता है। अगर इससे ऊपर जा रहा है तो आपको बिल्कुल बहुत ज़्यादा सचेत होने की आवश्यकता है। इसमें थोड़ा सा भी मार्जिन बहुत ही मेजर इश्यूज कॉज करने लग जाता है और आपको बहुत सारे लक्षण देखने को मिल सकते हैं इसमें थोड़े से ही फ्लैक्चुएशन के साथ। तो अगर थोड़ा भी फ्लैक्चुएशन आपको creatinine level में मिल रहा है तो आपको बिल्कुल सचेत होने की ज़रूरत है और इमीडिएटली आप अपने पहले डॉक्टर से संपर्क करें और कॉज खोजने की कोशिश करें कि आखिर किन कारणों की वजह से आपका creatinine level एंड जो blood urea level है फ्लैक्चुएट होना शुरू हो गया है। अब बात करते हैं दोस्तों इनके लक्षणों के बारे में कि आपको कैसे लक्षण देखने को मिल सकते हैं। तो उसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो लक्षण देखने को मिलता है कि वाटर रिटेंशन आपको देखने को मिलेगा, मीन्स आपकी बॉडी में आपको स्वेलिंग देखने को मिलेगी, स्पेशली लेग्स पे या अंडर आई आपको स्वेलिंग देखने को मिल सकती है। आप बहुत ज़्यादा वीक और फटीग यानी कि कमज़ोर महसूस कर सकते हैं। सांस लेने में आपको दिक्कत यानी कि शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ देखने को मिल सकती है। सीने पे आपको बहुत ज़्यादा प्रेशर या चेस्ट पेन सा भी लग सकता है। इसके अलावा आपको बहुत ज़्यादा एक डिलीरियम जैसे, अगर बहुत ज़्यादा हाई लेवल पे है तो एक डिलीरियम जैसी यानी कि कन्फ्यूजन जैसा आपको माइंड में फील हो सकता है, आपको वॉमिटिंग सेंसेशन लग सकता है, वॉमिटिंग हो भी सकती है। तो इस तरह के सीवियर सिम्टम्स आपको देखने को मिल सकते हैं अगर आपका creatinine level बहुत ज़्यादा रेज करा, because these are the waste products of our body और अगर आपके बॉडी में ये रुक रहे हैं तो ये टॉक्सिसिटी डेवलप कर रहा है, एक जहर जैसी चीज़ें फैला रहा है, तो इनके फलस्वरूप आपको इस तरह के लक्षण देखने को मिल सकते हैं। अगर ऐसे लक्षण मिल रहे हैं तो फर्स्ट ऑफ ऑल इमीडिएटली आप अपने डॉक्टर से जाके मिलें। आपको इसके लिए फर्स्ट घर में ट्रीटमेंट शुरू नहीं करना है, इसके लिए आप पहले बाहर अपने डॉक्टर से प्रॉपर डायग्नोज कराएं कि किन कारण के वजह से आपको इस तरह के symptoms आ रहे हैं। एक बार सारी चीज़ें सेटल हो जाती हैं, आपको पता चल जाता है कि इस कारण के वजह से ये परेशानी हो रही है, तो आप अपनी जो जो एग्जिस्टिंग मेडिसिन है, जो मेडिसिन चल रही है, उनके साथ आप होम्योपैथिक दवाओं को शुरू कर सकते हैं। ऐसा बिल्कुल ना करें कि आप एकदम सारी दवाएं बंद करके आप होम्योपैथिक दवा पे चले गए, क्योंकि उस समय आपको फर्स्ट एड या प्राइमरी मेडिकेशन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, तो आप एक्सपेरिमेंटल कंडीशन में बिल्कुल भी नहीं है, तो आप दवाओं को एकदम से बिल्कुल बंद नहीं करेंगे। आप होम्योपैथिक दवा को as a like you know complementary medicine, as a supportive medicine शुरू करें। मे भी आप धीरे धीरे करके आप अपनी इंग्लिश मेडिसिन को बंद कर सकते हैं on the basis of symptoms की आपकी कितना इंप्रूवमेंट है, लेकिन शुरुआत में आप बिल्कुल भी ऐसी कोशिश ना करें कि आप सारी दवाएं बंद करके सिर्फ आप होम्योपैथिक दवा पे जा रहे हैं। It may create a life threatening problem. So मैं सबसे इस चीज़ के लिए रिक्वेस्ट करूंगी कि ऐसा कोई भी कारण ना करें जिससे आपकी लाइफ के ऊपर कोई भी बैड इफेक्ट आने पाए। अब बात कर लेते हैं होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में। दोस्तों एक बहुत ही अच्छा, मेरे बहुत ज़्यादा तो मैं नहीं बोलूँगी हाँ, लेकिन 50 से 60 मेरे ऐसे पेशेंट्स हैं जो इस कंडीशन से सफ़रर हैं और उन पे बहुत ही अच्छे रिजल्ट मुझे देखने को मिले हैं इस पेटेंट मेडिसिन का, क्योंकि मैं इसको मैक्सिमम पेशेंट्स को देती हूँ और उनमें बहुत ही अच्छा और बहुत ही क्विक रिस्पॉन्स देखने को मिलता है। आपको लेना है दोस्तों एलेंस ब्रांड का ए एटी सेवन नंबर। दोस्तों ये एक ऐसा पेटेंट ड्रॉप है जिसमें कम से कम 10 से 15 मेडिसिन का एक प्रॉपर कॉम्बिनेशन बनाया गया है जो आपके स्पेसिफिक किडनी फंक्शन के ऊपर काम करती है, आपके बॉडी के जितने वेस्ट प्रोडक्ट हैं उनको निकालने का, आपके मेटाबॉलिज्म को अच्छा करने का, इन सब का काम करके आपके बॉडी से स्वेलिंग, टॉक्सिसिटी रिमूव करने में बहुत ज़्यादा मदद करती है। तो अगर आपका जो creatinine level बहुत ज़्यादा हाई चल रहा है तो सबसे पहले आप इस दवा को 50 ड्रॉप्स डालेंगे, एक चौथाई कप पानी में डाल के दिन में 4 बार लेनी है 3 दिनों तक। मतलब अगर जैसे आज आपने शुरू किया तो आज से लेकर आज, कल एंड परसों 3 दिन आप 50-50 बूंद डाल के दिन में 4 बार करके 3 दिन तक लें और उसके बाद आप शिफ्ट कर जाएं 30 बूंद को एक चौथाई कप पानी में डाल के दिन में 3 बार से आप नियमित रूप से लेते रहें जब तक आपका creatinine and blood urea level normal condition में नहीं आ जाता, तब तक आप इसको कंटिन्यू करें और अपनी सपोर्टिव मेडिसिन को भी साथ में लेते रहें ताकि आपकी कोई भी परेशानी ना होने पाए। ये आपके एटलीस्ट किडनी को सेव करने में आपको बहुत ज़्यादा मदद करेगा और आपके जो मेजर ऑर्गन इसके वजह से डैमेज हो रहे हैं उनको भी प्रिवेंट करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। तो आप इसको लेना शुरू करें। ये किसी भी होम्योपैथिक शॉप पे आपको बहुत ईजिली मिल जाएगी। That hardly cost 150 to 160 rupees और ये आपको अगर बचा सकती है आपकी किडनी को तो इससे अच्छी कोई बात नहीं हो सकती। तो आप इसको इमीडिएटली लेना शुरू करें अगर आप creatinine या blood urea level जैसी चीज़ों से आप या आपके फैमिली मेम्बर्स में से कोई भी इससे सफ़रर है तो। आशा करती हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक ज़रूर करें, शेयर करें दोस्तों, बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस हैं, ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स, फैमिली मेम्बर्स और रिलेटिव्स के साथ। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें दोस्तों। मिलती हुई इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए thank you so much, stay safe and healthy.